आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आज की पांच बड़ी NOTIFICATION के बारे में। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो पहली NOTIFICATION के बारे में अगर हम बात करें, सबसे ज़्यादा क्वेरी या कमेंट किसी चीज़ के ऊपर आ रहा है, किसी टॉपिक के ऊपर आ रहा है, तो वो December 2023 के EXAM RESULT के ऊपर आ रहा है। लास्ट अपडेट 19 जनवरी को आई थी, उससे पहले 3 जनवरी को अपडेट आई थी, यानी कि 15-16 दिन के बाद आपके लिए दूसरी अपडेट आई थी 19 जनवरी को। उसके बाद एक बार फिर से अपडेट्स का आना बंद हो चुका है और आज आपके लिए 27 जनवरी 2024 है और अब वो 27 जनवरी भी पूरा हो चुका है। कल 28 जनवरी है जो कि संडे है, यानी कि अब आपके लिए 28 जनवरी को संडे को भी अपडेट इग्नू के अंदर नॉर्मली नहीं आती। आज पूरी उम्मीद थी कि आज जरूर इग्नू की तरफ से अपडेट आएगी, काफ़ी दिन हो चुके हैं, आज इग्नू की तरफ से एक नई अपडेट आ सकती है, लेकिन आज भी इग्नू की तरफ से नई अपडेट नहीं आई। अब जो नेक्स्ट अपडेट है आपकी वो ट्यूसडे या वेडनेसडे को देखने को मिल सकती है। वैसे नॉर्मली इग्नू के अंदर इतना लेट नहीं होता, एक बार जब अपडेट आना शुरू हो जाए तो फिर नॉर्मली एक वीक के अंदर आपको 2 या 3 अपडेट देखने को मिल जाती हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि हर दिन आपके लिए जो result है उसको अपडेट किया जाता है, लेकिन इस बार इग्नू की तरफ से जो अपडेट्स आने में काफ़ी टाइम जो है लग रहा है। अब वो टाइम क्यों लग रहा है उसके ऊपर कोई हो सकता है कि Convocation की तैयारी की जा रही है या किसी और चीज़ की तैयारी की जा रही है, या इस बार रिवैल्यू, इस बार जो result है वो लेट में चेक हो रहा है। लेकिन इस बार जो है आपकी जो अपडेट्स है वो काफ़ी काफ़ी बड़े टाइम इंटरवल के बाद आ रही हैं। 3 जनवरी के बाद 19 जनवरी को आपके लिए अपडेट देखने को मिली और 19 जनवरी के बाद अभी तक 27 जनवरी को भी अपडेट नहीं आई है। तो आपके लिए नेक्स्ट अपडेट जो है वो ट्यूसडे या वेडनेसडे को आ सकती है। उसके बाद एक और चीज़ जो स्टूडेंट्स पूछना चाहते हैं वो ASSIGNMENT का result के ऊपर। तो ASSIGNMENT का result अभी अपडेट होना शुरू नहीं हुआ है। अगर आपने December 2023 के एग्जाम के लिए अपने असाइनमेंट्स को सबमिट किया था तो उसकी पहली अपडेट ही आपकी फरवरी से शुरू होगी और फिर फरवरी से आपका ASSIGNMENT का result अपडेट होना शुरू होता है। जो theory exam का result होता है वो आपका थोड़ा जल्दी अपडेट होना शुरू हो जाता है और उसके बाद फिर ASSIGNMENT का result जो है वो लेट से अपडेट होना शुरू होता है। तो अभी जैसा कि आप देख रहे हैं कि theory exam का result ही काफ़ी लेट में अपडेट हो रहा है, तो आपके लिए ASSIGNMENT जो है वो फरवरी से पहले अपडेट नहीं होने वाला, आपको फरवरी का इंतज़ार करना होगा। फरवरी में ही चांसेस है कि आपके ASSIGNMENT का result की अपडेट आना शुरू होगी। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और भागलपुर रीजनल सेंटर की तरफ से ये नोटिस है डीटीजी की काउंसलिंग का सर शेड्यूल है जुलाई 2023 बैच के लिए, उसके लिए जूम मीटिंग का लिंक जो है दिया गया है। इसमें बताया गया कि जो डीटीजी प्रोग्राम है उसका जो नोडल रीजनल सेंटर है उसको बैंगलोर को चुना गया है। मैंने आपको इसके बारे में जानकारी दी थी कि अलग-अलग जो ऐसे कोर्सेज हैं जिनके जो स्टूडेंट्स होते हैं वो कम होते हैं पूरे देश भर में, तो वो इग्नू क्या करता है उनके लिए अब नोडल रीजनल सेंटर बना रहा है कि एक रीजनल सेंटर को जिम्मेदारी दे दी जाएगी, वही उसका काउंसलिंग सेशन करवाएगा, वही उसकी पूरी जिम्मेदारी लेगा। तो उसी तरीके से डीटीजी का जो प्रोग्राम है उसका नोडल रीजनल सेंटर बेंगलोर है और उसकी तरफ से जूम मीटिंग जारी की जा रही है 28 जनवरी 2024 को 10 बजे। आपके लिए जूम मीटिंग भी दे रखी है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, इसको जुड़ सकते हैं और इसमें जो भी उनकी तरफ से बताया जाएगा काउंसलिंग सेशन में उसका हिस्सा बन सकते हैं। हैदराबाद रीजनल सेंटर की तरफ से भी एक नोटिस जारी किया गया है जिसमें लिस्ट ऑफ एलिजिबल लर्नर्स जारी की गई है वाइवा वोक के लिए M P C E zero one six के टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए, जिसमें सभी स्टूडेंट्स के नाम जो है वो यहाँ पर दिए गए हैं।
तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए।